देश के कई हिस्सों में 25 जुलाई नाग पंचमी का पर्व मनाय जाता है बॉलिवुड फिल्मों में भी नाग नागिन की कहानिया खूब दिखाई दिये हैं जिन्हें दर्शकों ने पसंद भी किया ऐसे में बात करेंगे बॉलिवुड की उन अभी नेत्रियों के बारे में जिन्होंने बड़े परदे पर नागिन का रोल किया और अपने किर्दार से वावाही बटोरी 1976 में डिलीज हुई फिल्म नागिन में अभी नेत्री रीना रोय ने नागिन का मुख्य किरदार निभाया इस फिल्म को राजकुमार कोहली ने निर्देशित किया था फिल्म में रीना रॉय के अलावा सुनील दत, फिरोज खान, जितेंद्र, संजय खान, रेखा, मुम्ताज और कबीर बेदी ने एहम भूमी का निभाई फिल्म शेश नाग में दो इक्छाधारी सांपों की कहानी को दिखाया गया था इस फिल्म में रेखा अलग ही किरदार में नजर आई, के आर रेडी के निर्देशन में बनी इस फिल्म में रेखा के साथ जितिंद्र, रिशी कपूर, माधवी और मंदाकनी एहम भूमी का में थे यह फिल्म साल 1990 में आई थी 2010 में आई फिल्म हिस में मलिका शिरावत नागिन की भूमिका में थी फिल्म की कहानी एक विग्यानिक और नागिन के इर्द गिर्द बुनी गई थी फिल्म में इर्फान खान भी एहम भूमिका में थे जानी दुश्मन एक अनोखी कहानी फिल्म साल 2002 में रिलीज हुई थी मल्टी स्टारर इस फिल्म में सनी दियोल, शरत कपूर, सोनु निगम, अक्षे कुमार, सुनिल शेटी, अर्मान कोली, मनीशा कोईराला, सहित अन्यकलाकार मुख्य भूमिका में थे फिल्म में अर्मान कोली और मनीशा कोईराला, नाग नागिन की भूमिका में दिखे श्री देवी की ब्लॉक बस्टर फिल्म नगीना ने साल 1986 में बड़े परदे पर दस्तक दी थी फिल्म का गाना मैं तेरी दुश्मन आज भी लोगों की जुबापर हैं नगीना में रिशी कपूर और अमरिश पूरी भी एहम रोल में थे